Looking out का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Looking out का कई तरीके से अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो बाहर देखना या बाहर की तरफ देखना को भी आप Looking out कह सकते हैं। इसके अलावा किसी चीज़ की तलाश करना को या किसी चीज़ की तलाश होना को Looking out कह सकते हैं, या किसी चीज़ को ढूंढते हुए होना या देखना को भी आप Looking out कह सकते हैं, और चौकसी बरतना को भी, यानी कि सतर्क रहना को भी हम Looking out कह सकते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह खिड़की के पास खड़ी होकर सुबह की रोशनी में बगीचे की ओर बाहर देख रही थी, तो आप कह सकते हैं she stood by the window looking out at the garden in the morning light. या अगर आप ये कहना चाहें कि लाइफ गार्ड ने संकट में फंसे तैराकों की तलाश में दोपहर बिताई, तो आप कह सकते हैं the life guard spent the afternoon looking out for swimmers in distress.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।